देश में सबके सामुहिक प्रयासों से कोरोना के खिलाप लड़ाई बहुत मजबूती से लड़ी जा रही है जब हम दुनिया की तरफ देखते हैं तो हमें अनुभव होता है कि वास्तों में भारत वास्यों की उपलब्ति कितनी बड़ी है हमारी जनसंख्या जादातर देशों से कई गुना जादा है हमारे देश में चुनावतियां भी भिन प्रकार की है लेकिन फिर भी हमारे देश में कोरोना उतनी तेजी से नहीं फैल पाया जीतना दुनिया के अन देशों में फैला कोरोना से होने वाले मृत्य दर्भी हमारे देश में काफी कम है जो नुक्षान हुआ है उसका दुख हम सब को है लेकिन जो कोई भी हम बचा पाए है वो निश्चित तोर पर देश की सामुहिक संकल्प शक्ति का ही प्रणाब है इतने बड़े देश में हर एक देश वासिने खुद इस लड़ाई को लड़ने की ठानी है यह पूरी मुहीम पीपल डिवन है साथियों देश वासियों की संकल्प शक्ति के साथ एक और शक्ति इस लड़ाई में हमारी सबसे बड़ी ताकत है वो है देश वाज्चियों की सेवा शक्ति वास्टों में इस महामारी के समय हम भारत वाज्चियों ने ये दिखा दिया है कि सेवा और त्याग का हमारा विचार केवल हमारा आदर्श नहीं है बलकि भारत की जीवन पद्धती है और हमारी यहां तो कहा गया है सेवा परमो धर्मह सेवा स्वयम में सूख है सेवा में ही संतोष है आपने देखा होगा कि दूसरों की सेवा में लगे व्यक्ति के जीवन में कोई डिप्रेशन या तनाव कभी नहीं दिखता उसके जीवन में जीवन को लेकर उसके नजरिये में भरपूर आत्मविश्वास सकारक्त मक्ता और जीवन तता प्रतिपल नजराती है साथियों हमारे डॉक्टर्स नर्सिंग स्टाफ सभाई कर्मी पुलीस कर्मी मिडिया के साथी ये सब जो सेवा कर रहे हैं उसकी चर्चा मैंने कई बार की है मन की बात में भी मैंने उसे जिक्र किया है सेवा में अपना सब कुछ समर्पित कर देने वाले लोगों के संख्या अनगिनत है ऐसे ही एक सज्जन है तमिलनाडू के सी मोहन सी मोहन जी मदुरे में एक सलून चलाते हैं अपनी महनत की कमाई से इन्हों ने अपनी बेटी की पढ़ाई के लिए पांच लाख रुपे बचाये थे लेकिन इन्हों ने ये पूरी राश्य इस समय जरुरत मंदों गरीबों की सेवा के लिए खर्च कर दी इसी तरह अगर तला मैं ठेला चला कर जीवन्यापन करने वाले गाउतम दास जी अपनी रोज मरा की कमाई की बच्चत मस से हर रोज दाल चावल खरिद कर जरुरत मंदों को खाना खिला रहे पंजाब के पठान कोट से भी एक ऐसा ही उधारन मुझे पता चला यहां दिव्यांग भायराजु ने दूसरों की मदद से जोड़ी गई छोटी सी पुंजी से तीन हजार से अधिक मास्क बनवा कर लोगों में भांटे भायराजु ने इस मुश्किल समय में करीब सो परिवारों के लिए खाने का राशन भी जुटाया देश के सभी इलाकों से विमेंज सेल्फ हेल्फ ग्रूप के परिश्नम की भी अंगिनत कहानिया इन दिनों हमारे सामने आ रही है गावों में छोटे कस्पों में हमारी बहने बेटियां हर दीन हजारों के संख्या में मास्क बना रही है तमाम सामाजिक समस्ताय भी इस काम में इनका सयोग कर रही है साध्यों ऐसे कितने ही उधारान हर दिन दिखाई और सुनाई पढ़ रहे है कितने ही लोग खुद भी मुझे नमो एप और अन्यमाध्यमों के जरिये अपने प्रयासों के बारे में बता रहे है कई बार समय की कमी के चलते मैं बहुत से लोगों का बहुत से संगठनों का बहुत से संस्ताओं का नाम नहीं ले पाता हूं सेवा भाव से लोगों की मदद कर रहे ऐसे सभी लोगों की मैं प्रसंसा करता हूँ उनका आदर करता हूँ उनका तहे दिल से अभेनंदन करता हूँ